वेल्कम बेक टो मैं चैनल आज मैं बनाने वाली हूँ चिकन बर्गर बनादे लिया हैं यह मैंने चिकन का कीमा बना दिया है यहां पर यह मैंने पाउ की लो लिया है वो ब्रेट क्रम्स लिये हैं कि यहां पर मैने शिम्ला मिर्ची कट कर लिए है हमारी 2 मिर्ची है बड़े साइस की टोमेटो और नियन्थ यह सब गारणीशिंग के लिए जाएगा क्यारेट कट कर लिया है बार एक बार एक चॉप त्री ग्रीन चिलिज है यह तेज है इसे भी हम दालेंगे और तीन लसन की कली है यह हमारा लट्टिउज है यह हमारे बर्गर पाव है यह हमारा मेयोनीज है और यह चीज है मोजरेला चीज लिया है यहां पर एक क्रीम है और तोईल है आईए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है चलिए इस टार्ट करते हैं पहले हम लसन आड़ कर देंगे इसमें लसन को हम थोड़ा सौते करेंगे मैं यहां पर दो बर्गर के पाओ आपको बना के बताने वाली हूँ बर्गर के दो टीकी लसन थोड़ा सौते हो जाए उसके बाद हम डाल देंगे हमारे चॉप्ट ग्रीन चिलीज डाल दीजिएगा गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है ज्यादा फास नहीं रखना है अधर हम लोगे जल जाएंगे मसाले में आपके तोड़ा सॉल्ट एड़ कर दूंगी इसी में ताके हमारे मसाले में नमक भी लग जाए अब मैं इसमें सबसे पहले आड़ करूंगी शिमला मर्ची हमारा कैप्सिकम पट किया हुआ ठीकी मैं आपको दो बताने वाली हूँ लेकिन यह मैं अपने घर के लिए बना रही हूँ इसलिए मैंने इदर सब चीज़े जादा जादा लिया है अब अपने सुआत के अनुसर हर चीज लीजिए मैं आपको मेथर बता रही हूँ यह अब मैं यह पर फोड़ा गाजर भी आड़ कर दूंगी सब साती में हो जाएगा शि पर टार आड़ घरोंगी और अब हम इसकी लीड बन कर देंगे अब मैंने अब मैंने गयास का फ्लेम यह पर ओफ पर दूंगी हम लोगा जो पानी था वो भी तूप चुका है देकि हमारा वेजिटेबल भी यहाँ पर गल चुका है अब मैं से थंड़े के लिए रग बनेगा हमारे जो बर्गर के वो है कि कटलेट जो है बर्गर के वो एक दम सौफ्ट और जूसी बनेंगे आई हम इसमें तोड़ा सॉल्ट भी आड़ कर देते हैं अपने हिसाब से सॉल्ट एड़ कि जिएगा टेस्ट के साफ से मैंने आपे वेजीटेबल स्टंडी कर ली थी कौण बर्गर को बना रही है कि समां जालूगी जो बाकी की वेजीटेबलस आप पूछेंगे इतनी सारे वेजीटेबलस फ्राई किया हैं वह 했는데 चालिए का आईये हम इसको और से मिक्स करते हैं हाथ से मिक्स कीजीए हाथ से मिक्स करणा अजरा अलग रहता है अच्छे से मिक्स होएगा तका अब में हांgleगका का वन टेपल स्पून पड़ेगा उसके बाद मैं इसमें मौजरेला चीज बीच में आड़ करूंगी आपको जितनी आड़ करना कम यह जदा अपनी चाप से आड़ कर सकते हैं अब मैं इसे पूरा अच्छे तरीके से कवर अप कर लूगी और ऐसे कवर अप करूंगी कि हमारा चीज बिलकुल भी ब बिलकुल भी नहीं चिकेगा देखिए माशाला किती अच्छी टिकी बन चुकी है हमारी अब मैं इसे हमारे ब्रेट क्रम्स में डीप कर दूंगी हमें डायरेक्ट इसे ब्रेट क्रम्स में लगाना है ब्रेट क्रम्स लगाना है हमारा डायरेक्ट और यह हमारी ठिकी देखि अब जब तक हमारा इसे वाइट सुस बनाती है यहाँ पर मैने इसका त्री टेबल स्पून ऐसे लिया है इसका त्री टेबल स्पून अब यहाँ पर क्रीम आड़ कर दूंगी क्रीम आपको मेयोनी से ज्यादा लेना है उससे टेस्ट अच्छा आएगा हमारे वाइट सॉस का बर्गर के टीकी में रखना है लगाना है मैं चुटकी पर यहां पर शुगर ले रही हूँ बस तो ओड़ी सी शुगर डालना है टेस्ट के लिए आपको बस और यह अच्छे से मिक्स करना है और हमारे इदा वाइट सॉस रेडी है हम यह वाइट सॉस बर्गर में लगाने वाले है हम लोग की बर्गर की टीकी यहां प कर लेंगे बीच में से कट कर लीजेगा देखिए मैंने से कट कर लिया है ऐसी में सेकेंड पाओ भी कर लूंगी दोनों को कट कर लीजे और अच्छे से इसे तवे पर थोड़ा सेक लीजिए सेके बीना उसका मजा नहीं आएगा बर्गर के पाओ का ठीक है हम लोगा तवा यहां पर गरम हो चुका है मैं इसमें हलका से तेल डालूंगी और इसे यहां पर रख देना है हलका हलका में सब चीजे सेक कर ले लूंगी दोनों भी पाओ को दोनों तरफ से चारो भी पाओ को मैंने यहां पर हलका हलके पाओ सेक लिया है अब हम इसमें बर्गर की टिकी ल अब जो हमने वाइट सॉस लगाया था फ्रेंड्स में सबसे पहले बर्गर की नीचे की टिकी में यह वाइट सॉस लगा दूंगी अपको जितना चाहिए कम यह ज़्यादा आप लगा सकते हैं मैं यह पर थोड़ा ज़्यादा लगाँगी उससे टेस्ट हमारा काफी इंशालला अच्छा आएगा हमने दोनों पाव में क्रीम लगा दिया है हमारा सॉस लगा दिया है क्रीमों मियोनीस का अब मैं इसमें लेट्यूस का पता आड़ करूंगी अब मैं इसमें टमाटर आड़ कर दूंगी मैंने टोमाटो के स्लाइस यहां पर रख दिया है अब मैं इस पर अनियन्स रखने जा रहे हूं दोनों पर भी हमें रखना है अगर आपको कच्छे नहीं पसंदे तो आप उसे स्किप कर सकते हैं हम यहां पर रख रहे हैं अब बर्गर की टीकी हम इस पर रख देंगे दोनों पर भी अब बर्गर के यह वाले साइट पर हम लगाएंगे सॉस अब मैंने यह वाले पाट में टोमाटो सॉस लगा दिया है अब हम इसके टीकी के उपर इसे लगा देंगे और रख देंगे एसी मैंने दूसरे के लिए भी कर दिया है दूसरे के लिए हम लगा देंगे और रंक देंगे चिक्षिन है आप भी ऐसी कीजिएगा देखिए फ्रेंच माशाला मोलो का बरदर कितना ज़्याद इच्छ लग रहा है कितना कुपसूरत लग रहा है आप सभी लोग इसे ट्राय जरूर करेंगे और करना ही चाहिए किके मेरे रेसिपी इतनी अच्छी होती है प्लीज इसे लाइक कीज़े सब्सक्राइब कीज़े मेरे चैनल को मुझे आगे बढ़ाईए ठीके कल फिर में एक नई वीडियो के साथ आऊंगी जजाक अला अला अ चुछ प्ला अला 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 आग एको मेरे छोड़े लोगे रेसिवी बड़े जट लोगे लोगे टुछ झाल झाल